C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का अठार्वा पाठ ऐसे भी होते हैं घर मेरा नाम नसीम है मैं श्रीनगर में रहता हूँ कल से हमारे स्कूल में बहुत चहल पहल है यह पूरे साथ दिनों तक रहेगी जानते हो क्यों हमारे स्कूल में कैम्प जो लगा है कैम्प में कई जगों से बच्चे आये हैं मैदान में टेंट लगा कर सब के रहने का इंतिजाम किया गया है हमने स्कूल को खूब सजाया है कुछ बच्चों ने कपड़ों की कतरनों से जालर बना कर उन्हें दर्वाजे पर लगाया है कुछ ने बदाम के छिलकों से पोस्चर बनाए है कहीं तो सूखे पत्तों तथा लकड़ी के बुरादे से रंगोली बनाई है आज केंप का पहला दिन है हम सब बहुत खुश है सुभा सब बच्चे इकठे हुए सब बच्चे जमीन पर एक गोला बना कर बैठ गए सबने अपना अपना परिचय दिया सबने अपने बारे में बताया कि वे कहां रहते हैं क्या खाना पसंद करते हैं बच्चे अपने साथ अपने घर और परिवार की तस्वीरें भी लाए हैं बारी-बारी से सब बच्चों ने अपने घरों के बारे में भी बताया सबसे पहले भुपेन के समू की बारे आए भुपेन ने अपना नाम बताया और कहा मैं असम के मोलन गाउं से आया हूँ हमारे यहां बहुत बारिश होती है इसलिए हमारे घर जमीन से लगभग 10 से 12 फुट उचे बने होते हैं इन्हें मजबूत बास के खंबों पर बनाते हैं ये घर अंदर से भी लकडिके ही बने होते हैं बुपेन के यहां घर बास के खंबों पर क्यों बनाते हैं इन मकानों की छटें कैसी हैं इन्हें ऐसा क्यों बनाया जाता है इन मकानों में अंदर जाने का क्या तरीका है रात के समय इन मकानों की सीड़ी हटा देते हैं बताव क्यों अब आई चमेली के बारी उसने कहा मैं मनाली से आई हूँ जो एक पहाड़ी इलाका है हमारे यहां भी बारिश बहुत होती है और बर्फ भी पड़ती है जब ठंड ज्यादा हो जाती है तब धूप में बैठना अच्छा लगता है हमारे मकान, पत्थर या लकड़ी से बनते हैं चमेली का घर किस इलाके में है चमेली और भुपेन के मकानों की छटों में क्या समानता है ऐसी छटें इन इलाकों में कैसे मदद करती है अब सुनो मिताली और अनुज ने बताया मिताली और अनुज दिल्ली से आये हैं उन्होंने सबको दिल्ली की तस्वीरे दिखाएं एक तस्वीर में उची उची इमारत देखकर भुपेन बोला अरे इतने उचे मकान इन में उपर तक कैसे चड़ते हो इन मकानों को देखो और पता करो कि क्या तुमारे यहां भी ऐसे मकान है बहु मंजिले मकानों में उपर कैसे चड़ते होंगे दिल्ली भारत की राजधानी है दिल्ली और उसके जैसे बड़े शहरों में गामों और कजबों से लोगों को काम की तलाश में आना पड़ता है यह लोग अक्सर शहर में ही बस जाते हैं यहां रहने वाले लोग ज्यादा हैं और जगा कम बहुत लोगों के पास मकान होते ही नहीं उन्हें जुगी जोपणियों में रहना पड़ता है और कई लोगों के पास वो भी नहीं लोग जहां मिले वहीं सोजाते हैं सलक पर, फुट पाथ पर, स्टेशन पर वाकई, शहरों में घर की बहुत बड़ी समस्या है काशी राम ने बताया मैं राजिस्थान के एक गाउं से आया हूँ हमारे यहां बारिश बहुत कम होती है और खूब गर्मी पड़ती है हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं घरों की दीवारें बहुत मोटी होती है इन दीवारों को मिट्टी से लीप पोद कर सुन्दर बनाया जाता है छतें कटीली जाणियों की बनी होती है इसी तरह सभी टोलियों ने अपने अपने घरों के बारे में बताया परिचे के बाद रंगा रंग गारे क्रम हुआ बच्चों ने तरह तरह के नाच किये अपनी अपनी भाषा में लोगीत सुनाए सबने इलाइची और बदाम डला हुआ कहवा यानि चाय पिया बहुत मज़ा आया शाम को हम सब डल्ज हिल घूमने गए वहाँ हमने एक हाउस बोट देखी शिकारे में बैठे कुछ बच्चों ने चप्पू भी चलाया चारों तरफ नीले नीले पहाड और बीच में चार चिनारी हाउस बोट दूसरे घरों से अलग है कैसे? क्या तुम ऐसे घर में रहना पसंद करोगे? क्यों? चित्र देखकर मिलान करो यहाँ पर अलग-अलग तरह की घरों के चित्र हैं जैसे इगलू, हाउस बोट, भूमंजिला मकान, तंबू, जोपडी अब आप इन मकानों के नाम, नाम का चित्र से मिलान करो तुम्हारा घर किन-किन चीजों से बना है? उस पर सही का निशान लगाओ घास मिट्टी लकडी सिमेंट कैन्वस लोहा प्लास्चिक चूना बास इंटें काच पत्थर अपने घर के आसपास के मकानों को देखो वे किन-किन चीजों से बने हैं? उन चीजों की सूची बनाओ मकान जिन चीजों से बनते हैं उन चीजों के नमूनों को इकठा करो आओ इंट बनाएं चिकनी मिट्टी को गूंद लो खाली माचिस में दबा कर भरो सुखा कर निकालो तुम्हारी छोटी सी इंट तयार हो गई अपनी इंटों पर तरह तरह के रंग करो उस पर अपना नाम भी लिखो इन सभी इंटों को मिला कर एक रंग बिरंगा घर बनाओ घर की जहत को भी सजाओ कई तरह के घरों के चित्र इकठे करो या उनके चित्र बनाओ चित्रों से एक सुन्दर चाट बनाओ कक्षा में उसे सजाओ ऐसे भी होते हैं घर अभी आप सुन रहे थे कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ प्रेट